नमस्कार, आप देख रहे हैं इकोनॉमी का हिसाब किताब और मैं हूं Aunindyo Chakravarty. आज भी बात करूंगा कोविड की ही, क्योंकि और किसी की चीज़ की बात करने का कोई मतलब नहीं बनता है। फिर से ये महामारी ने हमारे देश को अपने ग्रस्त में ले लिया है और लगता है कि ये अब कुछ दिनों तक तो चलेगा ही, जब तक सभी लोगों को वैक्सीन नहीं मिलता है। और वो वैक्सीन मिलने में आप मान लीजिए कि अगले जनवरी फरवरी तक नहीं होने वाला है। खैर, सवाल यह है कि इतने लोग मर क्यों रहे? किसने सोचा था कि हमारे देश के राजधानी में अमीर संपन्न जुगाड़ वाले कॉन्टैक्ट वाले लोग जो बाहर रोड पे कहते हैं कि तू जानता है मैं कौन हूं, आज उनको हॉस्पिटल बेड और ऑक्सीजन नहीं मिल रहा है। ऐसी हालत है हमारे देश में इस वक्त। खैर, क्या ये ऐसा समय है जब अचानक ऐसी महामारी आ गई कि वैसे हमारी व्यवस्था ठीक है लेकिन ऐसे महामारी से जूझने के लिए हम तैयार नहीं है, या ऐसी चीज है जो कि सिस्टमिक है, यानी कि व्यवस्थागत है। व्यवस्था हमारी इतनी खराब है हेल्थ सिस्टम कि ऐसी महामारी से जूझने का हमारे पास कोई भी जवाब नहीं था। इसी का हिसाब लगाएंगे आज के इस एपिसोड में। अगर हम वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन यानी कि WHO की माने तो WHO कहता है कि हर हजार लोगों के लिए एक डॉक्टर होना जरूरी है किसी भी देश में, है ना। हमारे देश में वो रेशियो क्या है? आप हैरान हो जाएंगे सुन के कि हमारे देश में एक डॉक्टर हर 1100 1140 लोगों के लिए है। खराब नहीं है हमारा सिस्टम, है ना। तो आपको अगर, आप अगर सिर्फ डेटा से जाएंगे कि हमारे देश में 138 करोड़ के आसपास लोग हैं और 12 लाख डॉक्टर हैं, तो हमारा रेशियो खराब नहीं है। लेकिन ये एक चीज समझ के रखिए कि ज्यादातर ये जो डॉक्टर हैं वो बड़े-बड़े शहरों के, मेट्रो के बड़े अस्पतालों में या गली मोहल्लों में बैठे हुए हैं। आपको किसी डॉक्टर के पास जाना होगा तो आपके कॉलोनी में, आपके आसपास आपको 4-5 डॉक्टर आराम से मिल जाएंगे। आपके पास कोई हॉस्पिटल होगा, आप अगर किसी बड़े शहर में आ गए हैं और अगर आप दिल्ली में बैठे हैं तो आपके आसपास छः, पाँच, छः अस्पताल भी आपको मिल जाएंगे। लेकिन यही अगर हम गरीब लोगों का सोचें, जो लोगों को सरकारी अस्पताल के पास जा, पे, पे जाना है या सरकारी जो हेल्थ सेंटर है वहां पर जाना है, उनका रेशियो क्या है? हर साढ़े बारह हजार लोगों के लिए एक डॉक्टर। याद कीजिए WHO का रेशियो क्या है कि हजार लोगों के लिए एक डॉक्टर होना चाहिए। हमारे देश में पब्लिक हेल्थ सिस्टम यानी कि सरकारी हेल्थ सिस्टम में हर साढ़े बारह हजार लोगों के लिए एक डॉक्टर होता है। इसके चलते आज जो हम देख रहे हैं दृश्य, जो देख रहे हैं टीवी पर, वीडियो पर, कि लोग गाड़ी में आ रहे हैं, बैठे हुए हैं और वहीं पे मर जा रहे हैं, एम्बुलेंस में आ रहे हैं, बड़े-बड़े लोगों को कोविड से मौत हो रही है, वो अस्पताल में बेड उनको नहीं मिल पाया।
ये कभी अमीरों ने सोचा ही नहीं था ऐसा होगा, लेकिन गरीबों के लिए हमारे देश के ये डेली का मामला है। ऐसा हर वक्त आप किसी अस्पताल के सामने चले जाएंगे, आप देखेंगे कि फुटपाथ पर गरीब लोग बैठे हुए हैं, गांव छोड़कर आए हुए हैं, उधर एक मरीज भी साथ में है, कोई ऐसा टाउट या जिसको कहते हैं वहां पे आदमी पैसे लेके उनको कहता है मैं फॉर्म भर दूंगा, डॉक्टर के साथ मैं दिला दूंगा, अंदर जाते हैं। कहीं पे आप देखेंगे कि एक गरीब आदमी, आप कहीं पे टेस्ट करवाने जाएंगे, एक गरीब आदमी खड़ा होगा, बोले कि भाई साहब बता दीजिए इसमें क्या लिखा हुआ है, कोई टेस्ट लिखा होगा उनका। उनके लिए ये डेली की बात है। उन गरीब लोगों के लिए दर दर भटकना, ऑक्सीजन ना मिलने से मर जाना, इलाज ना मिलने से मर जाना हमारे देश में रेगुलर चीज है। आज तक हम अंधे थे क्योंकि हमको लग रहा था कि हमें तो भैया कभी ऐसा नहीं हो सकता है हमारे लिए। आप देखिए कि हमारे देश में एक स्टडी कहता है कि उनचालीस परसेंट लोग, उनचालीस प्रतिशत लोगों को मरते वक्त कोई मेडिकल अटेंशन नहीं मिलता है। आप सोच लीजिए कि लग रहा है परिवार वालों को कि ये मरने वाले हैं, ना वो डॉक्टर को बुला सकते हैं, ना कोई नर्स को बुला सकते हैं, कोई मेडिकल अटेंशन नहीं है 39% लोगों के लिए। ठीक है, इसका कारण क्या है? इसका सबसे बड़ा कारण है कि आसपास कोई गांव में या छोटे शहर में या कब्जे में, कस्बे में वो डॉक्टर तक पहुंच नहीं सकते, क्लिनिक तक पहुंच नहीं सकते। दूसरी बात है ये है कि अगर वो जाएंगे तो 500, 1000, 2000 रुपए खर्च हो जाएगा, उनके जेब में है नहीं ये पैसे। हमारे देश में जिसको कहते हैं कर्ज लेने का कारण, सबसे बड़ा कारण और कर्जदार होने का सबसे बड़ा कारण ये नहीं है कि किसी ने घर खरीद लिया, किसी ने गाड़ी खरीद ली, जी नहीं, मेडिकल ट्रीटमेंट जिसको मेडिकल डेट कहते हैं, ठीक है, स्वास्थ्य के लिए लोन लिया गया जो डेट है, जो कर्ज है, वो सबसे बड़ा है। 2019 की एक स्टडी हमें कहती है कि 2019 में ही 55 मिलियन यानी कि साढ़े पांच करोड़ लोग गरीबी रेखा के नीचे चले गए। क्यों? क्योंकि उन्होंने हेल्थ के लिए मेडिकल लोन लिया था, मेडिकल डेट। मेडिकल लोन ये नहीं कि बैंक में जाके आदमी को लोन मिलता है, नहीं, वो क्या करते हैं, वहां के महाजन से पैसे लेते हैं, जहां पे काम कर रहे हैं मालिक से हाथ जोड़ के कहते हैं कि कुछ दे दीजिए, और उसके बाद क्या होता है, वो कर्जदार बन जाते हैं। तो वो गरीबी रेखा के नीचे चले जाए। साढ़े पांच करोड़ लोग एक साल में चले गए गरीबी रेखा के नीचे। तो ये है हमारे देश का हाल। क्यों? क्योंकि 90 के दशक से क्या हुआ है, प्राइवेटाइजेशन, हेल्थ सेक्टर का प्राइवेटाइजेशन हुआ है, और उससे क्या हुआ है, जहां पे संपन्न लोग रहते हैं, जिनके पास पैसा है, जो मेडिकल इंश्योरेंस ले सकते हैं, वहां पे बड़े बड़े अस्पताल आ गए हैं। बड़े बड़े अस्पताल आ गए, वहां पे आप किसी कमरे में जाएंगे तो वो होटल के तरह है, वहां पे एसी चलता है, अच्छा अच्छा केबल टीवी चलता है। कोई आके बोलता है कि आज आप क्या खाएंगे, है ना, मरीज के लिए, कि मरीज के लिए तो ये सब है, जो पेशेंट को देखता है वो नीचे जाएगा तो फूड कोर्ट होता है अस्पताल में, ऐसा हर एक अस्पताल में, बड़े अस्पताल में। जब कोई इक्विपमेंट करना, जो पहले क्या होता था कि आपको एक्सरे करना हो तो वेट करना पड़ता था, एमआरआई तो बहुत ही मुश्किल। आज दसियों एक्सरे टेस्ट, एमआरआई किसी भी बड़े शहर में आराम से होता है, है ना। तो ये जहां संपन्न लोगों के लिए हुआ है, बड़े बड़े मशीन आ गए हैं, बड़े बड़े डॉक्टर आ गए हैं, बहुत कठिन से कठिन जो सर्जरी होता है वो आजकल हमारे देश में भी होने लगा है। जो गरीब लोग हैं, जो जिनके पास पैसे नहीं हैं, उनके लिए कुछ भी नहीं है। आज के डेट पे कोविड हो तो बड़ा पैसा, बड़ा इंश्योरेंस आपको नहीं बचा सकता। सिर्फ एक ही चीज आपको बचा सकता है, वो है कि आप किसी अस्पताल में पहुंचकर आपको ऑक्सीजन मिल रहा है, अगर डॉक्टर बोले ये जरूरी है। बहुत जगह पे आज संपन्न लोग बेड पे बैठे हुए हैं, ऑक्यूपाई करके अस्पताल में बैठे हुए होंगे, ऑक्सीजन उनको चाहिए या ना चाहिए हो, डर के मारे कि कल मेरा कम हो जाए तो मैं तो ऑक्यूपाई तो कर लेता हूं ना बेड, कि कल मुझे ऑक्सीजन की जरूरत होगी। आज ये हो रहा है, आप किसी भी डॉक्टर से बात करेंगे वो कहेंगे ये हो रहा है, है ना। लेकिन जितना भी आपके पास पैसा हो, अगर सारे बेड ऑक्यूपाई हो गए तो आपको नहीं मिलेगा। किस चीज की जरूरत थी हमारे देश में? हजारों ऑक्सीजन बेड इस वक्त, टेम्पररी हो जो भी हो, क्योंकि क्या क्या चाहिए, ऑक्सीजन चाहिए, ज्यादा महंगा नहीं होता है, ऑक्सीजन सस्ता है, सिर्फ ट्रांसपोर्ट उसका खर्चा है, स्टोरेज उसका खर्चा है जो सरकार से खर्च कर सकती थी। और क्या चाहिए? बुखार रोकने के लिए पैरासीटामोल, जो कि कभी क्रोसिन के नाम से, कभी डोलो के नाम से ऐसे आता है, कितने का होता है? बहुत सस्ता है। एक और होता है स्टेरॉइड, जो ऑक्सीजन ले रहे हैं, कभी कभी डॉक्टर बोलते हैं कि जो ऑक्सीजन पे है ये वाला स्टेरॉइड उनको लेना चाहिए, डेक्सामेथासोन, सस्ता है, ज्यादा महंगा नहीं है। बहुत कम लोगों को फिर जरूरत पड़ता है रेमडेसिविर। WHO ने कहा है कि रेमडेसिविर से कोई फायदा होता है या नहीं हमें नहीं पता है। हाँ, हॉस्पिटल में अगर वो पंद्रह दिन रहने वाले थे उसके जगह पे हो सकता है उनको दस दिन रहना पड़े। बुखार अगर उनका दस दिन तक चलने वाला था, हो सकता है आठ दिन तक चले। महंगा मेडिसिन है, डॉक्टर अगर कहे देना है तो दे देने का मतलब कुछ लोगों को जरूरी है, बहुत लोगों को जरूरी नहीं है। तो आप देख लीजिए क्या क्या चाहिए था, सिर्फ पैरासीटामोल, ऑक्सीजन, थोड़ा बहुत स्टेरॉइड सस्ता, और कुछ लोगों के लिए जिसको कहते हैं ब्लड थिनर, ये चाहिए। सारे सस्ते मेडिसिन है, पैसे की जरूरत नहीं है, सिर्फ सरकार की विल की जरूरत है, सरकार की ऐसा पॉलिसी की जरूरत है, नीति की जरूरत है, जहां पे वो बोले प्राइवेट सेक्टर हटाओ, गरीबों के लिए हम बेड लगाएंगे, ऐसे अच्छे बेड लगाएंगे, आप आइए वहां पे आपको ऑक्सीजन मिलेगा और पौष्टिक खाना मिलेगा, साफ सुथरा बाथरूम मिलेगा, अच्छा डॉक्टर आके आपको देखेगा, नर्सिंग आपको मिलेगा। यहाँ पे आपको टीवी देखने का वो नहीं मिलेगा, द अच्छे अच्छे फ्रिज नहीं होंगे आपके कमरे में, पेश अटेंडेंट के लिए फूड कोर्ट नहीं होगा, यही होगा बस। चाहे अमीर हो गरीब हो, सब वहीं पे लाइन लगा के पहुंच जाएंगे जीने के लिए, क्योंकि जान है तो जहान है। तो यही बात है दोस्तों कि हम लोगों ने अगर 30 साल तक सिर्फ private sector, private sector, private sector किया है, तो आज उसका खामियाजा सिर्फ गरीबों को नहीं भुगतना पड़ रहा है, अमीरों को भुगतना पड़ रहा है। और यही है कि चाहे आप अमीर हो गरीब हो, आज के डेट पे आपका जितना भी पैसा हो, अगर आपको बेड नहीं मिले तो आपके लिए उतना ही खतरनाक है जितना एक गरीब आदमी के लिए। यही है सच्चाई कोविड की और यही है हेल्थ इकोनॉमिक्स की सच्चाई हमारे देश में।